ये हर घर तेरंगा का जो प्रोग्राम है उसमें इन लोगा प्रति स्रद्धा देना है हम लोग एक साथ एक त्रिपुरा स्रेश्ट्रो त्रिपुरा एक भरत स्रेश्ट्रो त्रिपुरा जो बनाना है उस दिशा पर हम लोग काम कर रहे हैं मैं ये कहना चाहता हूँ जो जी इस तरह भारत डेवलाप्मेंट के दिशा पर चल रहे है माननियो प्रधान मंत्री जी के अर्शित बात से उनका डिरेक्शन से हम भी उनके साथ इस तरह हम लोग भी काम करें कर रहे हैं प्रद्धन मुंत्रे जी उन्होंने आववान किया है जिनोंने देश को साधिनता करने के लिए जो बोलीदान हुए है ये हर घर तेरंगा का जो प्रोग्राम है उसमें इन लोगा प्रति स्रद्धा देना है और इनको याद करना है और आभी भी देश का बचानी के लिए रक्षा करने के लिए जो हमारा सुरक्षा बल या आर्मी पुलीस के बहदूर स्वैनिक है ये लोग जो बोलीदान होते हैं इनके प्रति भी स्रद्धा बेक्ट करना चाहिए इसलिए उन्होंने जो लास्ट जो मन की बात उनुस्ठान में उन्होंने आभेदन किये थे सभी जगा हम लोग ये जो हरगर तिरंगा का प्रोग्रम बढ़िया से मनाएं और 2022 में भी ये स्टार्ट हुआ था त्रिपुरा में भी ये हो रहा है इस बार तो आज 13, 14, 15 तीन दीन खास करके बताया लेकिन हमारा यहां बहुत समासे भी संग्रटन ये लोग पहले से शुरू कर दिया है आप देख रहे हो ये रेली मेरसन जो हो रहा है तो मेरे ख्याल से सब में एक अच्छा एक महल यहां पर तयार हुआ है और देखिए त्रिपु पुरा जो बनाना है उस दिशा पर हम लोग काम कर रहे हैं सरकार भी बहुत सरा जो डेवलापमेंटल वाड चितना हो सकतरी पुरा पहले भी था आप आप देख रहे हो किस तरह डेवलाप हो यहां पर नेर्शनल हाईवे से सुरू करके एरवे से सुरू करके मर्णिय इसलिए डेवलापमेंट भी चाहिए और आपस में भाईचरा यह भी होना चाहिए तो इसको लेके आज हम लोग यहां पर जो रेली यहां पर निकाले तो मैं समझता हूँ इसमें सभी हम लोग एक हर्टा हो हैं स्टूडेंट से सुरू करके बहुत समाथ से भी संगटन यह लोग भी हमरा साथ है और मैं त्रिपुराबाशी को मैं यह कहना चाहता हूँ जिस तरह भारत डेवलापमेंट के दिशा पर चल रहा है माननिय प्रध जान मंत्री जी के अर्षिद बात से उनका डिरेक्शन से हम भी उनके साथ इस तरह हम लोग भी काम करें झाल झाल झाल